हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल study 99 percent पर। दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे कि अगर एक कुंटल गेहूं का दाम पंद्रह सौ रुपये है तो पाँच के जी गेहूं का दाम बताइए। दोस्तों ऐसे प्रश्न को कैसे आप सॉल्व करेंगे, देखिए बहुत ही सिंपल है, इसको आप मात्र 20 सेकेंड में लगा लेंगे। देखिए कैसे लगाएंगे। आपका प्रश्न कह रहा है एक कुंतल गेहूं का दाम पंद्रह सौ रुपये है तो पाँच के जी गेहूँ का दाम बताइए। कैसे इसको सॉल्व करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे, देखिए सबसे पहले आप पैमाना को समझ लीजिए। कह रहा है एक कुंटल गेहूं, एक कुंटल मतलब एक कुंटल बराबर होता है सौ के जी। एक क्विंटल या कुंतल दोनों कह सकते हैं। एक कुंटल बराबर सौ के जी यानी सौ किलोग्राम। तो दोस्तों एक कुंटल सौ किलोग्राम के बराबर होगा, तो इसका मतलब है कि सौ किलोग्राम गेहूं का दाम पंद्रह सौ रुपया है, तो पाँच के जी गेहूं का दाम बताइए। तो इसको आप लिखेंगे, सबसे पहले दिया है पंद्रह सौ रुपये सौ के जी का, तो लिखेंगे सबसे पहले पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। फिर उसके बाद कितने किलो का दिया है, यानी सौ के जी का दिया है, सौ किलो का, तो उसके बटा में लिख देंगे सौ किलो, ठीक है। और उसमें उसके बाद पूछ रहा है आपसे कि पाँच के जी का दाम बताइए, तो पाँच का इसमें गुणा करा दीजिए, ठीक है। पाँच का गुणा करा के इसको सॉल्व कर दीजिए। देखिए दो जीरो से दो जीरो एक कट जाएगा, इसके बाद इसका गुणा करा देंगे पंद्रह का पाँच में, पंद्रह पच्चे पचहत्तर होता है, इस तरह भी लिख सकते हैं आप, या चाहे इस तरह गुणा करा दीजिए, पाँच पच्चे पच्चीस को पाँच हासिल दो और पाँच एकम पाँच दो सात, यानी कि पाँच के जी गेहूँ का मूल्य हो जाएगा आपका पचहत्तर रुपया। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये सवाल अच्छे समझ में आ गया है।